हे गाइस, आज हम बना रहे हैं kachre Ka Achaar. अभी काचरा बहुत ज़्यादा सीज़न में है, राजस्थान में तो ये बहुत इजीली मिल जाता है और आजकल तो हर जगह बहुत ही आसानी से मिल जाता है। तो चलिए इसका अचार बनाते हैं। तो सबसे पहले आपको फ्राइंग पैन लेना है, उसमें आप डाल दीजिए तीन बड़े चम्मच मेथी दाना, साथ ही में आपको एक बड़ा चम्मच लेना है सौंफ, चार से पाँच लौंग, चार से पाँच काली मिर्ची। कम फ्लेम पे इन्हें आपको ड्राई रोस्ट करना है जब तक जब तक कि इनकी जो नमी है ना वो निकल नहीं जाती। तो तकरीबन दो से तीन मिनट एकदम कम फ्लेम पे आपको ड्राई रोस्ट कर लेना है। सारी चीज़ें बिल्कुल अच्छे से ड्राई रोस्ट हो चुकी है, फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हम मिक्सर जार में हल्का दरदरा पीस लेंगे ठंडा होने के बाद में। यहाँ पे ये मैंने काचरा ले लिया है जो कुछ इस तरीके का दिखता है, आपको बहुत ही इजीली मिल जाएगा ये, आप लोकल मार्केट में जाओगे ना सब्जी मंडी में, वहाँ पे। अब आप काचरे को पहले वॉश कर लीजिए, उसके बाद दो हिस्सों में कट करिए। और हाँ, एक बात जो आपको ध्यान रखनी है, काचरे को टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कई बार काचरे है ना कड़वे निकल जाते हैं। अगर एक काचरा कड़वा निकला ना तो आपका अचार ख़राब हो सकता है। तो एक एक काचरे को कट करके आप टेस्ट ज़रूर से करिए, काचरा कड़वा बिल्कुल भी नहीं निकलना चाहिए। तो इस प्रोसेस में आप किसी की हेल्प भी ले सकते हो जो आपको टेस्ट करके काचरा दे दे। तो यहाँ पे सारे काचरे को हमने कट कर लिया है, काचरे यहाँ पे बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। अब चलिए इसके लिए बाकी का हम मसाला बना के तैयार कर लेते हैं। तो काचरे को हम डालेंगे एक बड़े बर्तन में। अब आपको इसमें मसाले डाल देने हैं। तो जो मसाला हमने पीसा था ना पहले, हम वो डाल देंगे। साथ ही में काली वाली जो राई आती है ना उसको हल्का सा क्रश करके ले लिया है, वो भी हमने एक बड़ा चम्मच लिया है। साथ ही में दो चम्मच हम यहाँ पे डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर, एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, मैंने एक बड़ा चम्मच डाला है। एक बड़ा चम्मच ही मैंने यहाँ पे कलौंजी डाल दिया है। आधा चम्मच हींग डालेंगे, अगर हींग स्ट्रॉन्ग वाला है तो आप थोड़ा कम डालना। सारी चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है, काचरे पे मसाला पूरा कोट हो जाना चाहिए। अच्छे से जब मिक्स हो जाए उसके बाद धूप में रख देंगे तीन से चार घंटे के लिए। चलिए चार घंटे हो चुके हैं, यहाँ पे हम तेल को गर्म कर लेते हैं। तो मैंने सरसों का तेल लिया है, एक कप लिया है। इसे हम स्मोकी पॉइंट आने तक गर्म कर लेंगे। काचरे को भी मैं छत से लेके आ चुकी हूँ, आप देख सकते हो काचरे ने मसाले को बिल्कुल अच्छे से कोट कर लिया है, बिल्कुल अच्छा सा, कितना अच्छा लग रहा है ना। अगर आपको बिना तेल का अचार चाहिए तो आप इस तरीके से भी बना सकते हो, बस आपको एक हफ्ते जितना ही बनाना है, वरना फिर वो ख़राब हो जाता है। काचरा बिल्कुल रेडी है, तेल भी बिल्कुल अच्छे से गर्म हो चुका है स्मोकी पॉइंट आने तक। उसके बाद बंद करके इसे हम ठंडा कर लेंगे। जब तेल बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो जाएगा ना तब हम इसे काचरे के अंदर डालेंगे। गर्म तेल को बिल्कुल नहीं डालना है, तेल रूम टेम्परेचर पे आ जाए तभी आपको काचरे में इसे मिक्स करना है और अच्छे से मसाले को और इसको हम मिक्स कर देंगे। अब हम इसे वापस से तीन से चार घंटे के लिए धूप में रख देंगे या फिर आप इसे एक दिन की धूप दिखा सकते हो। उसके बाद एकदम साफ ग्लास कंटेनर में या फिर मिट्टी के बर्तन में इसे भर के आप बाहर भी स्टोर करके रख सकते हो। बस तेल की लेयर जो है वो ऊपर तक आनी चाहिए, नहीं तो आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रखिए। ये छः महीने तक भी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। एक बार ये अचार की रेसिपी ट्राई ज़रूर करना। आपको वीडियो कैसा लगा वो भी मुझे बताना।